नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी PET 2023 की परीक्षा के लिए economy यानी कि अर्थव्यवस्था की जो हम क्लास चला रहे हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, उसमें आज हम एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है बैंकों का राष्ट्रीयकरण। यह जो टॉपिक है आपके सिलेबस में दिया गया है, तो इस टॉपिक से जुड़े जो भी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स और पॉइंट बन सकते हैं उन सभी को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो जो पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बताते चलूँगा उनको तो आपको याद ही करते हुए चलना है। तो सबसे पहली बार जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण है कब किया गया था, ये डेट आपके जबान पर एकदम होनी चाहिए। तो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, ये डेट आप याद कर लीजिएगा, घोल के पी जाइएगा। 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, जिनकी जमा पूंजी 50 करोड़ रुपए थी। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा पहली बार 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था तो कितने बैंकों का किया गया था? 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था पहली बार, जिनकी जमा पूंजी 50 करोड़ रुपए से अधिक थी। तो ये फैक्ट आपको डायरेक्टली एग्जाम में देखने को मिल सकता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अब ये 14 बैंक कौन-कौन से थे जिनका राष्ट्रीयकरण किया गया था पहली बार? तो Central Bank of India, Bank of India हो गया, Punjab National Bank, Bank of Baroda हो गया, Dena Bank, UCO Bank, Canara Bank, United Bank, Syndicate Bank, Union Bank of India, Allahabad Bank और Indian Bank, Indian Overseas Bank और बैंक ऑफ महाराष्ट्र। ये 14 बैंक थे जिनका पहली बार राष्ट्रीयकरण किया गया था 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। तथा जब पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था तो उस समय हमारे प्रधानमंत्री कौन थी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी जो हैं इस समय हमारी प्रधानमंत्री थी। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना, यानी कि श्रीमंती श्रीमती इंदिरा गांधी के समय काल में ही जब ये प्रधानमंत्री थी उसी समय पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि पहली बार जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था तो उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इंदिरा गांधी थी। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, चाहे तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद दोबारा से पुनः बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। तो दोबारा जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया तो ये कब किया गया? 15 अप्रैल 1980 को पुनः दूसरी बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। इसमें जो है टोटल 6 बैंकों का दूसरी बार राष्ट्रीयकरण किया गया था, जिनकी जमा पूंजी 200 करोड़ रुपए से अधिक थी। तो दोनों डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जब पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया उसकी डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जब दूसरी बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया उसकी डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहली बार कितने बैंकों का किया गया था? तो पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया 14 बैंकों का, और दूसरी बार कितने बैंकों का किया गया? दूसरी बार जो है 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, जिनकी जमा पूंजी 200 करोड़ रुपए से अधिक थी। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अब ये जो 6 बैंक थे कौन-कौन से थे जिनका राष्ट्रीयकरण किया गया दूसरी बार?
आंध्रा बैंक हो गया, कॉरपोरेशन बैंक हो गया, न्यू बैंक ऑफ इंडिया हो गया, ओरिएंटल बैंक ऑफ इंडिया हो गया, पंजाब एंड सिंध बैंक हो गया, इसके बाद विजया बैंक हो गया। ये छः बैंक थे जिनका दूसरी बार राष्ट्रीयकरण किया गया। अब टोटल राष्ट्रीयकृत बैंकों की जो संख्या है वो बढ़कर कितनी हो गई थी, तो चौदह प्लस सोलह यानी कि आपके बीस राष्ट्रीयकृत बैंक हो गए थे अब भारत में। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। ये उन्नीस सौ अस्सी की हम बात कर रहे हैं। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में जो है न्यू बैंक ऑफ इंडिया का विलय पंजाब नेशनल बैंक में कर दिया गया। इस कारण से राष्ट्रीयकृत बैंकों की जो संख्या है घटकर जो है उन्नीस हो गई थी। तो ये फैक्ट आप याद रख सकते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में न्यू बैंक ऑफ इंडिया का जो विलय है पंजाब नेशनल बैंक में कर दिए जाने के कारण जो राष्ट्रीयकृत बैंक थे उनकी संख्या घटकर उन्नीस हो जाती थी। ये फैक्ट आप याद रखिएगा। इसके बाद विजया एवं देना बैंक का विलय जो है बैंक ऑफ बड़ौदा में कर दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। वहीं वर्तमान कंडीशन की अगर हम बात करें, वर्तमान परिस्थिति की अगर हम बात करें, तो हमारी जो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी, इनके द्वारा 30 अगस्त 2019 को 10 बैंकों का जो सम्मेलन है, अ, मतलब 10 बैंकों का जो समामेलन है, इसको 4 बैंकों में कर दिया गया, जिस कारण से जो वर्तमान में हमारा राष्ट्रीयकृत बैंक है इनकी संख्या घटकर जो है 12 हो गई है। इन 12 बैंकों में 11 बैंक आपके हो जाएंगे, उसके अलावा एक आपका एस बी आई है, यानी कि एस बी आई प्लस ग्यारह बैंक, यानी कि टोटल आपके 12 बैंक वर्तमान में भारत में राष्ट्रीयकृत बैंक है। तो इसके बाद आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो वर्तमान में जो 10 बैंक थे जिनको समामेलन 4 बैंकों में किया गया था, जिनका ये बैंक कौन-कौन से थे इनको देख लेते हैं। तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय जो है पंजाब नेशनल बैंक में कर दिया गया। आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय जो है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में कर दिया गया है। सिंडिकेट बैंक का विलय जो है केनरा बैंक में कर दिया गया है। इसके बाद इलाहाबाद बैंक का जो विलय है इंडियन बैंक में कर दिया गया है। तो ये आपके 10 बैंक थे जिनको 4 बैंकों में तब्दील कर दिया गया। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, जिस कारण से वर्तमान में जो है राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या जो है कुल कितनी हो गई है, तो कुल आपकी 12 हो गई, जिनमें से एक आपका एस बी आई यानी कि 11 प्लस एस बी आई यानी कि 12 जो है वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंक है। अगर एग्जाम में पूछ ले कि एस बी आई को छोड़कर, एस बी आई को छोड़कर भारत में कितने वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंक है, तो 11 आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम एस बी आई को भी सम्मिलित कर लें तो टोटल आपके 12 राष्ट्रीयकृत बैंक वर्तमान में भारत में कार्यरत हैं। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है, तो इसको आप याद रखिएगा। तो वर्तमान में ये 12 बैंक कौन-कौन से हैं जिनका जो है राष्ट्रीयकरण कर दिया गया है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पंजाब नेशनल बैंक हो गया, इसका मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में, तो इसके बारे में आप यहाँ देखिएगा। इसके बाद भारतीय स्टेट बैंक का भी मुख्यालय मुंबई में है, इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा। बैंक ऑफ बड़ौदा का मुख्यालय गुजरात में है। इंडियन ओवरसीज बैंक का मुख्यालय चेन्नई में है। बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है। इसके बाद इंडियन बैंक का मुख्यालय जो है चेन्नई में है। केनरा बैंक का मुख्यालय जो है आपका बेंगलोर में है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय आपको मिलेगा कहाँ पर? तो मुंबई में। यूको बैंक का मुख्यालय आपको मिलेगा कोलकाता में। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का मुख्यालय आपको मिलेगा पुणे में। इसके बाद पंजाब एवं सिंध बैंक, इनका मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। तो ये टोटल हमारे वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंक हैं जिनके नाम आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इनको आप याद कर लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो एस बी आई प्लस ग्यारह, ये चीज़ आपको मैं बार बार बता रहा हूँ, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि एस बी आई के अतिरिक्त अगर आपसे पूछ ले एस बी आई के अतिरिक्त भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं, तो एस बी आई के अतिरिक्त मतलब एस बी आई को छोड़कर भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं, तो ग्यारह हो जाएंगे। वहीं एस बी आई को अगर हम सम्मिलित कर लेते हैं तो टोटल जो है भारत में बारह राष्ट्रीयकृत बैंक हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, प्रश्न आपसे कहीं से भी पूछा जा सकता है, तो आपको हर तरीके से तैयार होकर एग्जाम में बैठना है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। वहीं थोड़ी सी बात कर लेते हैं आरबीआई के बारे में, हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है। तो आरबीआई के बारे में थोड़ी सी बात आइए कर लेते हैं। तो आरबीआई हमारे देश का यह केंद्रीय बैंक है, इसके बारे में आप याद रखिएगा। आरबीआई जो है हमारे देश का केंद्रीय बैंक है। आरबीआई की जो स्थापना है, आरबीआई का जो एक्ट था, आरबीआई का एक्ट था, आरबीआई का जो अधिनियम था उन्नीस सौ चौंतीस का, इसी के तहत इसकी स्थापना जो है एक अप्रैल 1935 को की गई थी। आप याद रखिएगा एक अप्रैल 1935 को जो है आरबीआई की स्थापना की गई थी। किसके अंतर्गत? तो आरबीआई एक्ट 1934 के अंतर्गत। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। वहीं आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण था यह कब दिया गया आपका एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहीं स्वतंत्र भारत के पहले आरबीआई के गवर्नर कौन थे? यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है। तो स्वतंत्र भारत के पहले आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर थे सी डी देशमुख। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इनको आप याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है। वहीं एसबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है कि जो हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है इसका जो है राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई की यहाँ पे बात हो रही है, तो एसबीआई का जो राष्ट्रीयकरण था यह एक जुलाई 1955 को किया गया था। कब किया गया था? तो एक जुलाई 1955 को जो है एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो है राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अच्छा, एक चीज़ और आप ध्यान से याद कर लीजिएगा कि जो एसबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था ये जो है किस बैंक के, किस बैंक का नाम बदल कर एसबीआई किया गया था, तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। आप याद रखिएगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का ही राष्ट्रीयकरण करके इसको एसबीआई कर दिया गया था। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो दोनों बैंकों का राष्ट्रीयकरण आपको याद रखना है। एसबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो था इसी का 1 जुलाई 1955 को राष्ट्रीयकरण करके इसको एसबीआई कर दिया गया था। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। वहीं आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। तो जो चीज़ें मुझे इंपॉर्टेंट लगी हैं उनको मैंने आपको बता दिया है। I hope प्रश्न आपके एग्जाम में यहीं से बनेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.